हेलो गाईज स्वागत है मेरे चनल में और आज मैं कुछ आपके लिए ऐसे किचन टिप्स लेकर आई हूं जो आपके बहुत ही उस्पूल होने वाले हैं तो आप मेरे वीडियो को पूरा बहुच कीजिगा और कुछ ऐसे किचन टिप्स हैं जो आपके काम को आसान बनाएंगे और आपके जो परिसान यह हैं घर और किचन से लेकर वो सभी सॉल्फ होने वाली है इसलिए आप मेरे वीडियो को पूरा देखेगा और मेरे चनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए तो मेरी यह पहली ट्रिक है टॉफी के खाली चर्ण है तो इस तरह के जी सामान है हमारे इसमें रखिया सकते हैं तो यह इसमें तरम तरीके से रखियरें है और जब हमें जरूरत क्रिक है छोटे चोटे मसाले होते हैं कितनी वार हमें मिलते नहीं है बड़ी डबों के पीछे गिर जाते हैं या फिर किचन में सले पर जगह घेरते हैं तो इनके ऐसा क्या किया जाए जो यह दब हमारे नातों हमें मिलने में टाइम लगाएं और नाहीं हमेरे किचन में गंद गिरेंगे तो इसलिए हमें इन्हें धूंड़ने में आसानी होगी और हमारे समय की बचत होगी तो हम अपना काम आसानी से कर पाएंगे तो है ना कितनी कमाल की ट्रिक है तो यह सारी डब्बियां केबल एक डब्बे की ही जगए गिरेंगी तो हमारा किचन का जो इस पेस है व बोड़कर किसी डब्बी में रख़गा अच्छी ट्डिक है तो आप इसे ज़रूर फॉलोगा करें तो अगरी धिक हमारी च्छोटी डब्वेको लेकर तो हमारी है झसी हमारी छोटी डब्भी निकल अती भी तो आप इन लिखने के लिए पैन रख पाएंगी और आपको मिलने में भी आसानी होगी जब भी आपको कोई सामान घत्म हो तो इससे चल्दी से लिखकर नौट कर दें तो फिर आपको ठोचना नहीं पड़ेगा और यह अगली ट्रिक है मेरी जाडू को लेकर जब हम कोई फूल जाडू नहीं लेकर आते हैं तो उसके अंदर बहुत ही सारा गंदगी जो होती है वो निकल कर आती है तो पुरानी जाडू के डंडे से इस तरह से उसे पनी में ही इस तरह से कूट दें और जो इसमें जो गंदगी हमारे सारे घर में हो जाती है हमेरी बहुत मैनुत बढ़ जाती है तो हमें उसके जाड़ लगाने के साम को दुफैर को जाण लगाते हैं तो उसके बाद से फिर से हमें पहुच्चे का काम बढ़ जाता है तो हैना कितनी कमाल की ट्रिक है आप इसे जरूरर फॉलो करें तो मेरी वीडियो यदि आपको जराब यूसफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको मेरी सबसे ज़्यादा ट्रिक कौन सी अच्छे लगी और आप मेरी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा क्योंकि जब आप कोई लाइक करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरी वीडियो बनाने के लिए थोड़ी हीमत और बन जाती है और चैनल को जरूर से सबस्क्राइब कीजिएगा तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाए थैंक यू पूर बाजिंग